हाय दोस्तों, तो एक हमारे देश की टी सीरीज़ है जो पुराने अच्छे अच्छे गानों का रीमेक करके रोज़ कचरा करती रहती है। एक Xiaomi की टी सीरीज़ है जो Xiaomi के बढ़िया बढ़िया 5G phones जो चाइना में लॉन्च होते हैं उनको रीब्रांड करके इंडिया में ले आती है। तो Redmi Note 11T 5G हमारे पास आ गया है। कुछ महीने पहले Redmi Note 10T 5G आया था, उसका ये सक्सेसर है। आज इसकी पूरी टेस्टिंग आपको करके दिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ इसे कंपेयर करेंगे Realme 8s 5G और Redmi Note 10 Pro, दो जो इस टाइम सबसे अच्छे फ़ोन्स हैं 15 से 20 हज़ार की रेंज में। देखेंगे भाई Note 11T खरीदना चाहिए या Realme 8s खरीदना चाहिए अगर आप 5G phone ढूंढ रहे हो, या चुपचाप 4G phone से काम चला लेना चाहिए। इन सारे सवाल के ढूंढने के जवाब चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन के साथ। सबसे पहला कॉम्प्रोमाइज़ जो आपको 5G के नाम पे करना पड़ेगा कि ग्लास बैक हमें यहाँ पे नहीं मिलती है। पीछे टेक्सचर्ड फिनिश है थोड़ी सी ग्रेडियंट पैटर्न के साथ, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा प्लास्टिकी वाली फील यहाँ पे आई। कैमरा मॉड्यूल जो है थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, नॉर्मल जो अपना होता है। एक चीज़ जो बहुत ही अजीब है यहाँ पे कि दो कैमराज हैं इस फ़ोन पे, लेकिन तब भी यहाँ पे आपको चार कैमरा कटआउट ऐसे दिए गए हैं, और ये सिर्फ इसीलिए किया गया है मेरे हिसाब से कि जिससे लोगों को ऐसा लगे कि इसमें चार कैमरा हैं, जो कि मुझे नहीं लगता कि सही किया है। खैर बाकी हार्डवेयर यहाँ पे जो हमें Xiaomi से एक्सपेक्टेड है वैसा ही है। IP53 rating मिलती है डस्ट और स्प्लैश प्रोटेक्शन के लिए। उसके अलावा बढ़िया टैक्टाइल वॉल्यूम रॉकर मिल जाता है। पावर बटन है राइट साइड पे, जहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है जो कि काफ़ी तेज़ काम करता है। फिर नीचे की तरफ हमें मिलता है type C port, 3.5 mm headphone jack, और इस फोन पे हमें प्रॉपर स्टीरियो स्पीकर सेटअप मिलता है। एक नीचे स्पीकर है, ऊपर स्पीकर है, और ऊपर हमें इंफ्रारेड पोर्ट भी मिल जाता है। अच्छी बात यह है कि Note 11T के 3.5 mm जैक में हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट है, तो अगर आप अच्छे हेडफोन्स यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छी वहाँ से साउंड आउटपुट आएगी। खैर इसके अलावा मेमोरी एक्सपेंशन का ऑप्शन हमें यहाँ पे मिलता है। मेमोरी कार्ड स्लॉट आपको इस फोन में मिल रहा है, लेकिन हाइब्रिड स्लॉट है, ये डेडिकेटेड स्लॉट नहीं है। और ओवरऑल इन हैंड फील और डिज़ाइन इस फोन का अच्छा ही है, मतलब 195 ग्राम का है, ज़्यादा कुछ बहुत भारी यहाँ पे नहीं लगता है। लेकिन हाँ, अगर इसे कंपेयर करने लगे हम Note 10 Pro से, जो काफ़ी सिमिलर प्राइस रेंज में है, तो फिर Note 10 Pro का डिज़ाइन अभी भी ज़्यादा अच्छा है। ग्लास बैक आपको मिलती है, फ्रॉस्टेड फिनिश है और डेफिनेटली बहुत ज़्यादा प्रीमियम फीलिंग आती है। वहीं अगर मैं इसे कंपेयर करूँ Realme 8s 5G से, तो इसमें मैट प्लास्टिक फ्रेम मिलता है, जो Note 11T के ग्लॉसी प्लास्टिक फ्रेम से थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। चलते हैं आगे की तरफ, तो Note 11T 5G में हमें मिलता है 6.6 इंच का डिस्प्ले, IPS LCD panel है, फुल HD plus resolution है, वाइड वाइन L1 support भी यहाँ पे मिल जाता है, लेकिन कोई भी HDR content का सपोर्ट आपको यहाँ पे नहीं मिलता है।
कलर कैलिब्रेशन यहाँ पे उतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा वार्म लगते हैं यहाँ पे कलर्स नॉर्मल सेटिंग में भी। ब्राइटनेस लेवल्स की बात करते हैं तो Note 10 Pro तो चलो अलग ही लेवल पे है, लेकिन Realme 8s में भी जो पीक ब्राइटनेस है वो यहाँ से ज़्यादा अच्छी है। खैर इसके अलावा हमें यहाँ पे 90 हर्ट्ज का अडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिलता है, यानी कि ये 50 हर्ट्ज, 60 हर्ट्ज, 90 हर्ट्ज के बीच में स्विच कर सकता है अलग अलग कॉन्टेंट के हिसाब से। उसके अलावा हमें यहाँ पे मिलता है 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, जिसकी वजह से फ़ोन काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव लगता है, चाहे आप नॉर्मल यूज़ कर रहे हो, और गेम्स वगैरह में भी टच काफ़ी अच्छे फील होते हैं। और हैप्टिक फीडबैक जो है ये Xiaomi काफ़ी अच्छा करता आ रहा है पिछले साल से, यहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया आपको हैप्टिक फीडबैक मिलता है। इसे चलते हैं सीधा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पे जो है फ़ोन के कैमराज में लगता है काफ़ी टाइम बाद ऐसा हुआ है कि किसी फ़ोन में हमें सिर्फ डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिला है। पर ठीक है, मतलब फालतू का वो डेप्थ सेंसर मैक्रो नहीं दिया है तो इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। खैर यहाँ पे हमें मिलता है सिर्फ एक 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। तो सीधे चलते हैं कैमरा कंपैरिजन पे, स्टार्ट करते हैं डिटेल से। तो Note 11T का 50 मेगापिक्सल कैमरा 64 मेगापिक्सल सेंसर्स को मैच नहीं कर पाता है Note 10 Pro और Realme 8s के। ये बाकी दोनों फोन्स पे आपको ज़्यादा शार्प पिक्चर मिलेंगी जब आप जूम इन करके देखोगे। वैसे और डिटेल में अगर आप घुस के देखोगे तो Note 10 Pro में थोड़ी ज़्यादा ओवर शार्पनिंग हो रही है, जबकि Realme 8s में वो नहीं हो रही है, पर मतलब इतना फर्क नहीं पड़ता है, दोनों को ही बराबर आप मान सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं कलर एक्यूरेसी की तरफ। तो यहाँ पे भी Note 11T का परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा नहीं है, चाहे आप रेड कलर देखो, ब्लू कलर देखो, ग्रीन कलर देखो, हर कलर ही यहाँ पे काफ़ी इनएक्यूरेट सा लग रहा है। Realme 8s में जो ग्रीन कलर है वो सबसे ज़्यादा नेचुरल आया है, जबकि जो रेड और ब्लू कलर है इस फोटो में वो Redmi Note 10 Pro में सबसे अच्छे आए हैं। Note 10 Pro ने कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा बढ़ा दिया है, लेकिन उसके चक्कर में काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है फोटो ओवरऑल। चलते हैं डायनामिक रेंज की तरफ। तो यहाँ पे तीनों फ़ोन लगभग बराबर का सही काम करते हैं। Realme 8s में बस एक दिक्कत है कि जब भी ये HDR mode में फ़ोटो लेता है तो कलर्स यहाँ पे पूरे हिला के रख देता है, जैसे आप यहाँ आसमान देखोगे। Realme 8s की जो सबसे बड़ी वीकनेस है कि इतना महंगा फ़ोन होके भी यहाँ पे आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं मिलता है। दोनों Redmi phone में हमें अल्ट्रा वाइड मिलता है और यहाँ पे दोनों ही ठीक ठाक सी फोटो लेते हैं। Note 10 Pro ने फोटो को अच्छा दिखाने के लिए थोड़ा ज़्यादा ब्राइट कर दिया है, थोड़े ज़्यादा कलर्स यहाँ पे बूस्ट कर दिए हैं। वैसे मैक्रोज में तो देखो कोई मुकाबला ही नहीं है, Note 10 Pro clear winner है, मतलब काफी फ्लैगशिप्स को भी ये टक्कर दे सकता है। Realme 8s में वही फिक्स्ड फोकस मैक्रो है जो ज्यादा काम का नहीं है, और Note 11T में तो मैक्रो गायब है। अब चलते हैं रियर कैमरा से ह्यूमन सब्जेक्ट की पिक्चर्स पे। तो यहाँ पे आप देखोगे Note 11T ने थोड़ी ज़्यादा ही रेडिश सा कर दिया है फेस टोन को। Realme 8s में सबसे नेचुरल फेशियल टोन आई है और ओवर शार्पनिंग इसने नहीं करी है जो हमें Redmi Note 10 Pro में दिख रही है। Realme 8s में बस एक दिक्कत है कि थोड़ी सी कूल सी इसने एकदम कलर टेम्परेचर कर दिया है, जैसे आप जैकेट और शर्ट पे देखोगे तो मतलब कलर्स उतने नेचुरली नहीं रख पाया है। लेकिन अब स्विच करते हैं पोर्ट्रेट मोड पे, और यहाँ पे Xiaomi का एल्गोरिदम काफ़ी बेटर निकल के आता है Realme से। Note 10 Pro और Note 11T दोनों ने ही जो कटआउट है काफ़ी क्लीन पकड़ा है और डेप्थ ऑफ फील्ड काफ़ी यहाँ पे नेचुरल लग रही है। इनफैक्ट ये पहला राउंड है जहाँ पे Note 11T की फोटो Note 10 Pro से भी बेटर निकल के आई है। जो ब्लरिंग इफेक्ट है प्रॉपर वो DSLR कैमरा वाली यहाँ पे फील दे रहा है। इससे चलते हैं सेल्फीज की तरफ और यहाँ पे Note 11T और Realme 8s दोनों की सेल्फी काफ़ी अच्छी है। Realme 8s में फिर से फेशियल टोन्स थोड़ी ज़्यादा एक्यूरेट हैं और कलर टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा अच्छा इसने पकड़ा है। लेकिन एच डी आर सेल्फीज की बात करते हैं अगेंस्ट the light, तो यहाँ पे फिर से Note 11T ने थोड़ा बेटर काम किया है। सेल्फी पोर्ट्रेट्स में फिर से आप देखोगे Note 11T और Realme 8s दोनों काफ़ी हद तक बराबर हैं। लेकिन लो लाइट सेल्फीज में Note 11T में आपको नाइट मोड नहीं मिलता है, जबकि बाकी दोनों फोन में नाइट मोड मिल जाता है सेल्फीज का। यहाँ पे Realme 8s की सेल्फी सबसे अच्छी निकल के आती है। ओवरऑल अगर आपको ह्यूमन सब्जेक्ट के शॉट्स बहुत ज़्यादा खींचने हैं, चाहे फ्रंट कैमरा से चाहे रियर कैमरा से, तो Realme 8s आएगा फर्स्ट पे, फिर आएगा Redmi Note 11T, सबसे पीछे होगा Note 10 Pro। चलते हैं लो लाइट परफॉर्मेंस की तरफ, तो Note 11T यहाँ पे फिर से डिसअपॉइंट कर देता है। नाइट मोड इसका काफ़ी वीक सा लगा हमें। Note 10 Pro और Realme 8s दोनों में आपको ज़्यादा शार्प इमेजेस मिलती हैं, ज़्यादा ब्राइट भी लग रही हैं इमेजेस, लेकिन हाँ कलर तो सब में ही थोड़े से हिले हुए मिलते हैं। और एक फ़ोन चुनना हो लो लाइट के लिए तो वो होगा Note 10 Pro। और फाइनल चीज़ आ जाते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग पे, तो ten eighty P sixty F P S shoot कर सकते हो आप Note 11T 5G से। फोर के का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है, लेकिन Realme 8s से फिर भी बेटर है क्योंकि वहाँ तो आप सिर्फ ten eighty P thirty F P S कर सकते हो। Note 10 Pro अकेला फ़ोन है जो फोर के थर्टी एफ पी एस यहाँ पे शूट कर सकता है। Ten eighty P sixty F P S video में आप देखोगे Note 10 Pro की फुटेज ज़्यादा शार्प लग रही है, कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा अच्छा है और ऑडियो क्वालिटी भी यहाँ पे ज़्यादा अच्छी है। लेकिन ten eighty P sixty F P S में कोई भी फोन इमेज स्टेबलाइजेशन ऑफर नहीं करता है। वैसे overall ten eighty P video recording में साउंड क्वालिटी सबसे अच्छी Realme 8s की है, लेकिन वीडियो क्वालिटी Note 10 Pro पे ज़्यादा अच्छी है क्योंकि ten eighty P thirty F P S में आप देखोगे Note 11T काफ़ी ज़्यादा फोकस हंटिंग कर रहा था और अजीब सी टोनल शिफ्ट्स यहाँ पे हो रही थी। Realme 8s में भी स्टेबलाइजेशन थोड़ी अजीब सी थी, तो Note 10 Pro clearly video में भी सबसे आगे निकल के आता है। सेम चीज़ फ्रंट कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग में भी है, जिसमें Note 10 Pro बहुत ही ज़्यादा आगे है। Note 11T, Realme 8s दोनों से ही, चाहे आप स्टेबलाइजेशन देखो, डिटेल्स, डायनामिक रेंज या sound recording.
Overall camera verdict देखो, अगर आप एक ऑलराउंडर एक बढ़िया कैमरा फोन ढूंढ रहे हो तो मेरे हिसाब से अभी भी Redmi Note 10 Pro सबसे आगे निकल के आता है, जो macro, selfies, video recording, main camera सारी कुछ मिला के सबसे अच्छा वहाँ पे हमें मिल रहा है। Realme 8s 5G वैसे काफ़ी अच्छा फ़ोन है, मेन कैमरा अच्छा काम करता है, सेल्फीज अच्छी हैं, ह्यूमन सब्जेक्ट के शॉट्स काफ़ी अच्छे लेता है, लेकिन अल्ट्रा वाइड यहाँ पे छोड़ दिया है Realme ने इतने महंगे फ़ोन पे, ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव है इसके लिए। इसके मुकाबले फिर Redmi Note 11T ज़्यादा अच्छा है, पोर्ट्रेट्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती हैं, अल्ट्रा वाइड भी यहाँ पे है और बाकी सब में भी अच्छी खासी टक्कर दे देता है Realme 8s को।
तो अब नेक्स्ट चलते हैं परफॉर्मेंस की तरफ। Note 11T में भी हमें Realme 8s की तरह MediaTek Dimensity 810 SoC मिलता है। छह जी बी या आठ जी बी रैम के आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। अब ये चीज़ मैंने आपको एक बार पहले समझाई थी जब Realme 8s का टेस्ट किया था कि Dimensity 810 सुनने में लगता है 800 का सक्सेसर है, लेकिन एक्चुअली ये उससे वीक पड़ जाता है। खैर बेंचमार्क टेस्ट आप यहाँ पे देख सकते हो कि Dimensity 800U ज़्यादा स्कोर करता है हमेशा Dimensity 810 से, लेकिन फिर भी Dimensity 810 Snapdragon 732G से तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। बात करते हैं गेमिंग की, तो कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल में आप सिर्फ मैक्स ग्राफिक सेटिंग कर सकते हो मीडियम या हाई फ्रेम रेट पे। वैसे Realme 8s पे भी बिल्कुल सेम हाल है और ये हम काफ़ी बार देख चुके हैं, Dimensity के चिपसेट्स अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं होते हैं गेमिंग के लिए। वैसे अगर आप हैवी गेमिंग करना चाहते हो तो ऑब्वियसली आपको Poco X3 Pro या Narzo 30 Pro जैसे फोन मिल जाएंगे, लेकिन Note 11T में भी परफॉर्मेंस खराब नहीं है, स्टटर्स या लैग ऐसा कुछ नहीं होता है नॉर्मल परफॉर्मेंस में, और हीटिंग इशू भी मुझे कोई यहाँ पे फेस नहीं हुआ। चलते हैं सॉफ्टवेयर की तरफ, तो यहाँ पे हमें एंड्रॉइड 11 मिलता है, ऊपर है MIUI 12.5 और ये अब हम काफ़ी बार देख चुके हैं Xiaomi के सारे फ़ोन्स में। सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, एड्स वगैरह काफ़ी कम कर दिए गए हैं पहले से। हाँ, काफ़ी सारी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स हैं जिसमें से आप काफ़ी कुछ आप डिलीट भी कर सकते हो Xiaomi की तरफ से, लेकिन ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, अच्छा है ओवरऑल सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस। एक छोटी सी चीज़ हमें बस नोटिस हुई कि जब आप एल्बम्स ऐप खोलते हो तो थोड़ा सा टाइम लगता है उसमें कोई भी इमेज रेंडर होने में। इनफैक्ट जब आप कोई फोटो क्लिक भी करते हो और एकदम आप उसको खोलने की कोशिश करोगे तो थोड़ा सा टाइम उसको प्रोसेसिंग में भी लगता है। अब ये पता नहीं MIUI का इशू है या फिर ये Dimensity 810 की प्रॉब्लम है। बाकी 4G network performance, WiFi performance और जो कॉल क्वालिटी है वो सारी चीज़ अच्छी है यहाँ पे, इन चीज़ों में कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और फाइनली आ जाते हैं बैटरी पे, तो इस फ़ोन में हमें मिलती है पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी और मतलब नॉर्मल आप एक्सपेक्ट कर सकते हो एक दिन से ज़्यादा आपका फ़ोन चल जाएगा। हमें भी साढ़े सात आठ घंटे तक का स्क्रीन ऑन टाइम इस पे मिल रहा था। उसके अलावा 33 वॉट का यहाँ पे चार्जर मिलता है जो एक घंटा बीस मिनट के अराउंड फ़ोन को फुल कर देगा। बैटरी टेस्ट बहुत जल्दी आने वाला है इस फ़ोन का।
तो इससे आ गए वीडियो के एंड पे। अब Redmi Note 11T का स्टार्टिंग प्राइस यहाँ पे कम है क्योंकि Realme 8s में हमें सीधा एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले मॉडल मिलते हैं और Redmi Note 10 Pro भी काफ़ी सिमिलर से प्राइस सेगमेंट में यहाँ पे खेल रहा है। अब देखो इन तीनों में से कौन सा फोन लेना चाहिए, इससे पहले आपको ये डिसीजन लेना पड़ेगा कि क्या आप 5G phone अभी लेना चाहते हो या नहीं। देखो 2022 स्टार्ट होने वाला है और मुझे अभी भी ऐसा लगता है कि 2023 के एंड से पहले हमें प्रॉपर मास 5G नहीं मिलेगा। तो अगर आप वेट कर सकते हो तो अभी भी Redmi Note 10 Pro बहुत अच्छा ऑप्शन है 4G के हिसाब से। आपको जो बेस्ट डिस्प्ले मिल रही है, स्पीकर्स और प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी, कैमरास, पूरा एक बहुत अच्छा पैकेज मिल रहा है। लेकिन जो लोग 5G phone लेना ही चाह रहे हैं अब उनके लिए बात करते हैं तो यहाँ पे Redmi Note 11T है, Realme 8s है। Realme 8s में आपको थोड़ी सी ज़्यादा ब्राइट स्क्रीन मिल जाएगी, मेन कैमरा थोड़ा सा बेटर यहाँ पे है, लेकिन दो चीज़ें आप यहाँ पे मिस कर दोगे, एक तो स्टीरियो स्पीकर्स यहाँ पे नहीं है और दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा नहीं मिलता है। तो अगर आप बिना अल्ट्रा वाइड के काम चला सकते हो तो Realme 8s एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, वरना ओवरऑल Redmi Note 11T भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है 5G option में अगर आप ढूंढ रहे हो। परफॉर्मेंस अच्छी है, स्पीकर्स अच्छे हैं, कैमरा अच्छा खासा है, अल्ट्रा वाइड भी यहाँ पे दे दिया है। बस स्क्रीन ब्राइटनेस थोड़ी सी और ज़्यादा अच्छी होती तो मैं इसको क्लियर विनर बोल देता Realme 8s के ऊपर, लेकिन अभी के लिए ये है पूरा हाल जो मैंने आपको समझा दिया है। वैसे लावा अग्नि 5G भी एक लॉन्च हुआ है, वो हमारे पास अभी तक आया नहीं है तो उसकी हम डिटेल टेस्टिंग नहीं कर पाए हैं। अब सच बताऊं लावा अग्नि के ऊपर मैं अभी भी Redmi या Realme prefer करूंगा क्योंकि लावा ने अभी अभी कमबैक किया है और अभी कुछ बहुत ज़्यादा पता नहीं है उनका कि सॉफ्टवेयर अपडेट्स किस तरीके से होंगे और आफ्टर सेल सर्विस वो कितना अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। लावा की जैसे हमारे पास आएगा उसकी भी बहुत जल्दी टेस्टिंग कर देंगे। पर अभी के लिए ये था Redmi Note 11T का फुल रिव्यू। आप बताओ कैसी लगी ये वीडियो, कैसा लगा ये फ़ोन, और भी बहुत सारा कंटेंट इस पे आ रहा है, बैटरी टेस्ट करने वाले हैं Redmi Note 11T का। अभी इस वीडियो के लिए पर इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।